नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के दिन हर कोई अपने आप को जीनियस समझता है, लेकिन कुछ नकाबपोश लोग इस सोशल मीडिया पर स्पेशली बैठे हैं आपको ठगने के लिए। दोस्तों आज के दहन, आज के दिन हम सोशल मीडिया या फिर सोशल कॉमर्शियल साइट्स जैसे OLX है या फिर ऐसी ही फ्लिपकार्ट है, अमेज़न है, ऐसी बहुत सारी साइट्स हैं जिनके ऊपर हम ऑनलाइन ट्रेड करते हैं, व्यापार करते हैं या फिर कुछ चीज़ें खरीदते हैं या कुछ चीज़ें बेचते हैं। तो इनके ऊपर हम छोटी सी गलतियां करते हैं, छोटी-छोटी गलतियों को देख करके जो नकाबपोश लोग हमें ठगने के लिए बैठे हैं वो फटाफट मौके की तलाश में रहते हैं और हम उन्हें एक चांस देते हैं और वो फटाफट हमें ठग लेते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हमें ऑनलाइन कैसे ठगा जाता है और जो ठगने वाले नकाबपोश लोग हैं कैसे अपने जाल में आपको फंसाते हैं। तो दोस्तों ये जो वीडियो है वो मैंने कई सारे केस को स्टडी करने के बाद बनाई है। मेरे कई सारे दोस्तों के साथ ऐसे ऑनलाइन ठगी हो चुकी है और कई सारे लोगों ने मुझे सजेस्ट भी किया और मैंने पर्सनली भी इसको गो थ्रू करके इस वीडियो का जो डेटा कलेक्शन करके फिर मैं इस तह तक पहुंचा हूं कि मुझे ये वीडियो बनानी ज़रूरी लगी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि ऑनलाइन कैसे लोग आपको ठगते हैं और हम क्या-क्या गलतियां करते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं the rural fight and I am Som som dahiya. तो आज जैसा कि मैंने बताया कि आज हम बात करेंगे ऑनलाइन ठगी के बारे में। तो पिछली वीडियो यदि आपने नहीं देखी तो पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि Google pay, phone पे और पेटीएम पे लोगों को कैसे ठगा जा रहा है। यदि आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप उसको वहां से देख सकते हैं। और आज मैं स्पेशली बात करने वाला हूं OLX के बारे में। तो दोस्तों OLX यानी कि ऑनलाइन एक्सचेंज को 2006, 2006 में एलिक ऑक्सनफोर्ड द्वारा लॉन्च किया गया। तो एलिक ऑक्सनफोर्ड ने ऐसे सोचा था कि इसके एक ऐसा माध्यम होना चाहिए जहां पर हम पुरानी चीज़ें बेच सकें और पुरानी चीज़ें वहां से खरीद सकें। तो ऐसा कोई ना कोई प्लेटफॉर्म की ज़रूरत थी। तो दोस्तों 2006 में ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया गया जिसको नाम दिया गया OLX group द्वारा OLX online exchange. तो दोस्तों स्टार्टिंग में इसको बहुत अच्छे से यूज़ किया गया। आपको कोई भी पुरानी चीज़ है, जैसे थोड़ी चली हुई चीज़ है, कोई भी चीज़ है, आपको ज़रूरत है तो आप वहाँ से आपकी नीड के अकॉर्डिंग और बजट के अकॉर्डिंग आप वहाँ से बेच भी सकते थे और आप वहाँ से ले सकते थे। लेकिन कहते हैं कि जहाँ किसी भी चीज़ के मेरिट्स होंगे, फ़ायदे होंगे, लाभ होंगे, तो वहाँ डीमेरिट्स भी मिलेंगे। तो यहाँ पर कुछ नकाबपोश लोग जिन्होंने सोचा कि यहाँ पे भी कुछ ना कुछ ठगने का जाल बिछाया जाए, तो उन्होंने एक तरीका निकाला कि लोगों को कैसे ठगा जाए। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि OLX पे कैसे ठग रहे हैं। दोस्तों आपको OLX पे कैसे ठगा जाता है।
OLX पे आपको कोई बाइक या कोई कार आप सर्च कर रहे हैं तो आपको कार या बाइक मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपको यदि कोई सत्तर हज़ार रुपये की बाइक है, उसकी प्राइस वहाँ पे मिलेगा पैंतीस हज़ार रुपये। कोई कार है तीन लाख रुपए की, वो मिलेगी आपको डेढ़ लाख रुपए के आसपास। तो आप उसके ऊपर देखेंगे, उसकी डिटेल्स में जाएंगे तो वहाँ पे उन वो कार चली हुई मिलेगी एक साल, बाइक चली हुई मिलेगी आपको आठ सात महीने। तो आप खुद सोच सकते हो कि सात आठ महीने चलने के बाद या एक साल चल, चलने के बाद कोई, कोई भी चीज़ हाफ प्राइस में आती है क्या? नहीं आती। लेकिन फिर आप सोचते हो कि एक बार कांटेक्ट करके देख लें कि एक ही साल तो चलिए, सात आठ महीने चलिए, अच्छी कंडीशन में होगी और पैंतीस हज़ार रुपये में यदि मिल जाए तो हमारे लिए तो बेटर देन दी बेस्ट हो जाएगी। फिर आप उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करते हो, तो जैसे आप उनसे कांटेक्ट करते हो तो आपको एक ऐसे जाल में फंसाया जाता है जिससे आप ना तो बाहर निकल सकते हैं, ना ही आपको कोई रास्ता दिखाई देगा, आपको सिर्फ अंदर जाने का ही रास्ता दिखाई देता है। तो दोस्तों क्या करते हैं कि आपको बताते हैं कि मैं एक आर्मी पर्सन हूं और मेरी ट्रांसफ़र यहां से कहीं दूर हो गई है, अब मैं इस बाइक या कार को वहां तक नहीं ले जा सकता, और यदि मैं इस बाइक को वहां तक ले जाता हूं तो मुझे इतनी तो कॉस्ट आ जाएगी, इसके ऊपर इतना खर्चा लग जाएगा। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि मैं इस बाइक को यहां पे सेल कर दूं और वहां जा करके मैं नई नई परचेज कर लूंगा। तो हमें थोड़ा-थोड़ा यकीन होने लगता है। फिर हम सोचते हैं कि चलो इसके नंबर की थोड़ी सी जांच पड़ताल कर लें ताकि ये नंबर सही है या नहीं है। फिर हम उस नंबर को सेव करते हैं। सेव करने के बाद उसको व्हाट्सएप में देखते हैं तो हमें सेम डीपी दिखाई देती है जो कि आर्मी की ड्रेस में होती है। हमें थोड़ा-थोड़ा टेन परसेंट बिलीफ होने लगता है कि हाँ बंदा सही कह रहा है। उसके बाद हम सोचते हैं, हम थोड़ा सा जीनियस इंटेलिजेंस यूज करते हैं। हम सोचते हैं कि आ, हमें कुछ पैसे उनको ना दें, हम कोई चीज़ लाइव ले लें उनसे। तो वो आपको बोलेगा कि आपके ऊपर डिपेंड है, आप यदि आना चाहते हो तो आप यहाँ आ जाइए। आपको थोड़ा सा दूर का एड्रेस देगा, जैसे कहेगा कि आप ना दिल्ली आ जाओ, यहाँ मैं आपको दिल्ली में मिलूँगा, और आप आना चाहते हो तो आप यहाँ पे आ जाओ, पैसे लेके आ जाओ और मैं इधर से बाइक लेके आ जाता हूँ, आप पैसे मेरे को दे देना और बाइक आप ले जाना। या फिर आपको दूसरा ऑप्शन देगा कि यदि आप चाहते हो कि आपका टाइम वेस्ट ना हो तो आप मुझे ऑनलाइन पे कर सकते हो और मैं आपकी बाइक को कोरियर या किसी तरह से आपको भेज देता हूं, जैसे आप कहेंगे। तो आपको और बिलीफ बढ़ने लगता है, आप और अंदर फंसते जाते हैं, आपको लगता है कि बंदा सही कह रहा है, आप बिलीफ कर लेते हो। तो बिलीव करने के बाद आप वहां लेने जाते हो, पहले रास्ते पे बात करते हैं, यदि आप वहां बाइक लेने जाते हो तो वहां बाइक लेने जाओगे, दिल्ली में आपको, आप जाओगे, उनके पास कॉल करोगे, वो आएगा और उनके बंदे आएंगे, आपको गाड़ी में लेके जाएंगे। तो जाएंगे तो आप पैसे लेकर के, लेकिन आएंगे आप खाली हाथ। अब वो आप, आप खुद समझ गए होंगे कि वो आपके साथ क्या करेंगे।
दूसरे केस में यदि आप ऑनलाइन कुछ भेजते हैं, आप ऑनलाइन कर देते हो, मेरे कई दोस्तों ने किया है, जिनका नाम तो मैं यहाँ नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन मेरे कई दोस्तों ने किया है, किसी ने बारह हज़ार, किसी ने पंद्रह हज़ार, किसी ने बीस हज़ार ऐसे रुपए उनको भेज दिए। उसके बाद बोले आधे बाद में भेज देंगे, जैसे बाइक आएगी, जैसे गाड़ी आएगी तो आधे बाद में भेज देंगे। लेकिन ना तो उनके हाथ में बाइक आया, ना ही उनके हाथ में कोई स्टेयरिंग लाया, तो उनके हाथ में कुछ नहीं आया, उनके हाथ में सिर्फ आया तो वो पश्चाताप कि हमने ऐसा क्यों किया। तो दोस्तों फिर दूसरे केस में क्या करेंगे, आपको ऑनलाइन के लिए बोलेंगे कि आप ऑनलाइन पे कर दो, ऑनलाइन हाफ कर दो, हाफ बाद में कर देना, तो आपको लगेगा कि हाँ सही कह रहा है बंदा। तो आप ऑनलाइन पे करते हो, ऑनलाइन पे करने के बाद जैसे पैंतीस हज़ार की आप सत्रह हज़ार पे कर देते हो, उसके बाद कहते हो कि जैसे बाइक आएगी मैं और पे कर दूंगा, ठीक है, लेकिन वो सत्रह हज़ार आपके गए। फिर आपको या तो वो दूसरी तरह से और पैसे लेने के लिए कुछ ना कुछ और बहाना बना के कॉल करेगा कि नहीं दिक्कत आ रही है, ये पैसे मेरे को चाहिए, या तो उस तरह से करेगा, नहीं तो वो आपके आपके पैसे जितने उसके पास गए वो सारे गए। आप एक तरह से ऑनलाइन ठगी का शिकार हो चुके हो। उसके बाद हम सोचते हैं दोस्तों हमारे पास एक कॉन्टैक्ट नंबर आ गया। अब आज के साइंस के युग में हम सोचते हैं कि कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर हमें मिल जाए तो हम उसकी पुलिस केस करके उसके ऊपर एफआईआर करके हम उसकी पूरी डिटेल निकाल पाएंगे। लेकिन जब हम एफआईआर करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे पुलिस इतनी फाइल लेकर के आती है कि कहती है देखो ये इतने सारे केस पहले ही ऑलरेडी पड़े हुए हैं, ना तो इनकी कोई लोकेशन है, ना कुछ इनका अता पता है, ना ही कुछ पता हमें चल पा रहा है। तो दोस्तों जितना कहते हैं ना, जितना शातिर हम बनते हैं, हमसे कहीं ज़्यादा शातिर होते हैं चोर। तो वो अपनी सारी सेफ्टी करके बैठे होते हैं। ये नहीं कह सकता कि that is impossible, impossible तो नहीं है, लेकिन इतना मुश्किल है कि लोग कोशिश करना ही छोड़ देते हैं। ठीक है, तो इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल के बराबर ही है, उनको पकड़ा भी नहीं जाता। फिर यदि दोस्तों आपके साथ भी कोई ऐसी ऑनलाइन ठगी हुई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे फेसबुक पेज पे, The rural fight के नाम से फेसबुक पेज है, उस पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, इनबॉक्स में कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ मुझे बता सकते हैं, या फिर यहाँ पे कमेंट बॉक्स में भी मुझे बता सकते हैं। और यदि आप चाहते हो कि आपका कोई भाई बहन, आपका दोस्त ऐसे ऑनलाइन ठगी में के जाल में नहीं फंसे, तो आप इस वीडियो को हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दें ताकि और भी लोग इनके जाल में नहीं फंसे। यदि आप चाहते हैं और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो मेरे द्वारा इस चैनल पर देखना, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो मिलते हैं किसी और इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। Thank you.